भवानी मंडी में सिख समाज द्वारा वाहन रैली निकालकर पालिका अधिशासी व उपखंड अधिकारी को ज्ञापन सौंपकर विरोध प्रदर्शन किया गया। गुरुद्वारा प्रधान गुरमुख सिंह सलूजा ने बताया कि 11 फरवरी शनिवार को नगर पालिका मंडल द्वारा कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जहां कई राष्ट्रीय कवियों ने भाग लिया था। इसी बीच अलवर के वीर रस के कवि विनीत चौहान द्वारा सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह व उनके शहजादों के बलिदान की कविता सुनाई जा रही थी। इसी बीच नगर पालिका पार्षद राजिक अंसारी व राकेश दर्पण द्वारा कवि को अपनी कविता पाठ करने से रोका गया था, जहां कविता पाठ रुकने के दौरान बीच में हंगामा खड़ा हो गया था। वहीं सिखों के गुरु की कविता को न पढ़ने देने यह सिखों के गुरु का ही नहीं बल्कि पूरे सिख समाज का अपमान है। उसी को देखते हुए मंगलवार को सिख समाज द्वारा विरोध प्रदर्शन कर शहर में वाहन रैली निकालकर नगर पालिका अधिशासी अधिकारी मनीष मीणा व उपखंड अधिकारी कमल कुमार मीणा को दोनों पार्षदों के खिलाफ कार्रवाई करने व उन्हें अपने पद से हटाने की मांग की गई। साथ ही दोनों पार्षदों को सिख समाज की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के चलते गुरुद्वारा में आके माफी मांगनी होगी। अगर पालिका व प्रशासन दोनों दोषी पार्षदों पर तीन दिन के अंदर कोई कार्यवाही नहीं करता है तो समाज को और संगठनों के साथ मिलकर उग्र आंदोलन करने पर मजबूर होना पड़ेगा, जिसकी समस्त जिम्मेदारी शासन और प्रशासन की होगी। भवानी मंडी से BPA NEWS संवाददाता किशोर तंवर की रिपोर्ट।